हेलो स्टूडेंट, अगर आप हिंदी का पेपर देने चले गए मेरे प्यारे बच्चों, अगर हिंदी में आपको कुछ नहीं आता है मेरे प्यारे बच्चों, तो इस वीडियो पे सही जगह पे आए हो, बिल्कुल सही जगह पे आओ मेरे प्यारे बच्चों। पेपर के अगर एक दिन पहले भी अगर आप ये वीडियो देख रहे हो मेरे प्यारे बच्चों, मेरी गारंटी है कि आप लोग 80 नंबर, ज्यादा मैं ज्यादा डिमांड नहीं करूंगा, 80 से 85 नंबर खूब आराम से आप इस वीडियो के माध्यम से ला सकते हो, अगर हिंदी में कुछ भी नहीं आता है तब। मेरे प्यारे बच्चों, मेरे पास एक 2024 का पेपर है 801 डीए। इस पेपर को मैं पूरा का पूरा सॉल्व करके दिखाने वाला हूँ, वो भी ट्रिक के माध्यम से। हिंदी में पास होने का सबसे बेहतरीन ट्रिक मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ मेरे प्यारे बच्चों। ज्यादा नहीं, 80 से 85 नंबर खूब आराम से एकदम बिल्कुल आप ला सकते हो, इस बात की मेरी गारंटी है। और लास्ट तक अगर वीडियो देख लिए, लास्ट तक वीडियो देख लिए तो 100% मेरी गारंटी है कि एक अच्छा सा ही कमेंट करके मुझे जाओगे, ठीक है। और जब पेपर में जाओगे मेरे प्यारे बच्चों तो खूब आराम से 80 से 85 नंबर लेकर आओगे। तो मेरे प्यारे वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना मेरे प्यारे बच्चों। जो 2024 का ये पेपर है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है, सबसे पहले इसमें आएगा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। सबसे पहले इसमें खंड अ आता है, मैं दिखा देता हूँ, पूरा का पूरा क्वेश्चन सॉल्व करने वाला हूँ बिना कुछ पढ़े, ठीक है। देखो कैसे, सबसे पहले आएगा खंड अ। खंड अ में बहुविकल्पीय प्रश्न रहेगा। अब मेरे प्यारे बच्चों पहले इसका ट्रिक देखो, देखो बहुविकल्पीय प्रश्न रहेगा मेरे प्यारे बच्चों, और इनका उत्तर आपको कहाँ देना होगा, ओ एम आर शीट पे देना होगा। ओ एम आर शीट पे इसका उत्तर देना होगा मेरे प्यारे बच्चों। 20 मार्क्स के यहाँ पे आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे ऑब्जेक्टिव। अब 20 मार्क्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएंगे मेरे प्यारे बच्चों। इसके बाद आप लोगों को खंड ब आएगा, मैं खंड ब को भी पूरा एक एक क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूं। अब मेरे प्यारे बच्चों ट्रिक क्या है मेरे प्यारे बच्चों, कि अगर आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं आता है और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में 20 में आप पासिंग मार्क्स लाना चाहते हो कि कम से कम मेरे 12 या 13 क्वेश्चन सही हो जाए मेरे प्यारे बच्चों, तो 12 या 13 क्वेश्चन सही किस तरह होगा उसको थोड़ा देखो मेरे प्यारे बच्चों। चार ऑप्शन बनते हैं, ऑप्शन ए बनता है, ऑप्शन बी बनता है, ऑप्शन सी बनता है और ऑप्शन डी, चार ऑप्शन बनते हैं मेरे प्यारे बच्चों। पहला ये कहता है कि अगर आपको ऑप्शन में दिखे कि दोनों सही, अगर ऑप्शन में आपको दोनों सही दिखा, जैसे होता है ना ऑप्शन ए और ऑप्शन बी दोनों सही है, या ऑप्शन बी और ऑप्शन सी दोनों सही है, या ऑप्शन ए और ऑप्शन डी दोनों सही है, इस तरह का ऑप्शन देखने को मिलता है ना। अगर इस तरह का ऑप्शन मेरे प्यारे बच्चों आपको दिखा, 100% आंख बंद कर कर उस वाले क्वेश्चन पे वही ऑप्शन जो है क्लिक कर लेना। अगर दोनों सही, अगर इस तरह का ऑप्शन दिखा 100% वही ऑप्शन सही होगा, इस बात की गारंटी मैं लेता हूं। अगर दूसरा क्या कहता है, अगर दूसरा में कहीं भी दिख गया कि इनमें से कोई नहीं, कि तीन ऑप्शन अलग दिया है, चौथा बोल दे कि इनमें से कोई नहीं, आंख बंद कर कर उस पर आपको क्लिक कर देना है। आंख बंद करके उस पे आप लोगों को क्लिक कर देना मेरे प्यारे बच्चों। जिनको कुछ नहीं आता है उन्हीं के लिए यह वीडियो बनी है, जिनको कुछ नहीं आता है। पढ़ने वाले बच्चे पढ़ेंगे, ये नहीं कि मैं हिंदी में बता दिया पास होने का ट्रिक तो आप पढ़ना छोड़ दो, नहीं, पढ़ने वाले बच्चे पढ़ेंगे, उनके लिए जो कुछ नहीं आता है, बिल्कुल नहीं पढ़े, हिंदी पेपर देने गए हैं उनको कुछ आता ही नहीं है, वो कैसे 80 से 85 नंबर लाएंगे।
इसके बाद तीसरा कहता है कि चारों ऑप्शन अलग अलग हो, अगर चारों ऑप्शन ही अलग हो तो मेरे प्यारे बच्चों ऑप्शन ए पे 90% क्लिक करके चले आना और ऑप्शन बी पे 10%, मतलब ज्यादातर ऑप्शन ए करके आना मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है, ज्यादातर ऑप्शन है। अगर लगे कि ऑप्शन ए नहीं है तो ऑप्शन बी पे क्लिक कर देना, नहीं तो आंख बंद करके ऑप्शन ए पे क्लिक करना। अगर इतना काम करते हो, मेरी गारंटी है मेरे प्यारे बच्चों कि 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से 12-13 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कहीं नहीं गए, बिल्कुल आपके हाथ में है, बिल्कुल सही होगा 12-13 ऑब्जेक्टिव, ठीक है। अगर यह मेरा फार्मूला अगर अपनाते हो तो 12-13 क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में कोई रोक नहीं सकता है, दुनिया की ताकत कोई रोकेगी नहीं आपको। अब मेरे प्यारे बच्चों आगे देखो, असली कहानी तो यहां से स्टार्ट होता है, वो तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था, आप मार दिए। असली कहानी तो यहां से स्टार्ट होगा, वर्णनात्मक प्रश्न खंड ब 50 नंबर का। प्रश्न नंबर 21 से स्टार्ट होता है मेरे प्यारे बच्चों कि निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित 3 प्रश्न के उत्तर दीजिए, और यह प्रश्न 6 नंबर का है। अब मेरे प्यारे बच्चों गद्यांश आ गया, अब इस गद्यांश को सॉल्व करना है कि कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है, यह केवल नीति और सद्वृत्ति का नाश नहीं करता बल्कि बुद्धि का विषय करता है। अब इसके नीचे 3 प्रश्न दिए हुए मेरे प्यारे बच्चों, ए बी सी। अब ये तीनों प्रश्नों का उत्तर आपको देना है। पहला बोल दिया कि प्रस्तुत अवतरण पाठ और लेखक का नाम लिखिए, जिसे हम लोग संदर्भ बोलते हैं। बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। देखो क्या किया जाता है, सबसे पहले तो वर्णनात्मक प्रश्न खंड ब दिया है। सबसे पहले आप हेडिंग डालोगे, कैसे देखो, आप डालोगे वर्णनात्मक प्रश्न खंड ब, और प्रश्न आपका 21 है ना मेरे प्यारे बच्चों, आप बढ़िया से हेडिंग डालना, प्रश्न उत्तर संख्या 21, उसमें 3 था ए बी सी, ए था संदर्भ, आप ए लिखोगे और ए के बाद संदर्भ हेडिंग डालोगे, खूब अच्छे से हेडिंग आपको डालना। संदर्भ अगर लिख रहे हो मेरे प्यारे बच्चों, चाहे आप गद्य का लिख रहे हो चाहे पद का, संदर्भ लिखने का तरीका क्या होता है देखो, अगर गद्य लिख रहे हो तो संदर्भ लिखने का तरीका है कि प्रस्तुत गद्यांश, यहाँ पे क्या लिखोगे मेरे प्यारे बच्चों, गद्यांश लिखोगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित। अब मेरे प्यारे बच्चों किस चैप्टर से लिया गया, चैप्टर का नाम आपको मालूम नहीं है, चैप्टर का नाम मालूम नहीं है मेरे प्यारे बच्चों, लेकिन आपको 2 चैप्टर का नाम मालूम होना ही चाहिए मेरे प्यारे बच्चों। पहला चैप्टर का नाम है मित्रता, जो कि आपको याद होना चाहिए, और मित्रता के लेखक कौन है मेरे प्यारे बच्चों, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, ठीक है। इसके बाद एक चैप्टर है आपका ममता। अब ममता के जो लेखक है वो श्री जयशंकर प्रसाद जी हैं। कौन है? श्री जयशंकर प्रसाद। मैं लिख भी देता हूं, मित्रता का आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, यह आपको याद होना ही चाहिए। और ममता का श्री जयशंकर प्रसाद, श्री जयशंकर प्रसाद ममता के यहाँ पे आपके लेखक हैं। अब मेरे प्यारे बच्चों यही काम करना है, इतना बस रट्टा मार लो। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी को ब्लैक पेन से लिखना, लेकिन हिंदी को ब्लैक पेन से हिंदी के गद्य खंड में संकलित। अब यहाँ पे मालूम नहीं है मेरे प्यारे बच्चों, लेकिन यहाँ पे जब यहाँ पे गद्यांश पढ़ोगे तो बोला है कि कुसंग का ज्वर भयानक होता है, केवल नीति और सद्वृत्ति का नाश नहीं करता बल्कि बुद्धि का विक्षय करता है। किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो उसके पैरों बदी चक्की के समान होगी। संगति का मतलब कि मित्रता ही हुआ, ठीक है। तो मित्रता मतलब आपको कंफर्म हो गया कि मित्रता है, तो यहाँ पे आप मित्रता डाल देना कि मित्रता से लिया गया है, जिसके लेखक, तो मित्रता के लेखक कौन है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल है। बात खत्म।
ठीक है, बस दो ही याद करो, मित्रता का आचरण शुक्ला और ममता का आप श्री जयशंकर प्रसाद जी। ठीक है, बस काम आपका बन जाएगा। इसके बाद बोला है मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे कर लेंगे ना संदर्भ, जब भी संदर्भ लिख रहे हो और गद है तो यहाँ पे आप गद्यांश लिखोगे। ठीक है, आप देखो करना क्या है। दूसरा प्रश्न बोला है कि रेखांकित अंश की व्याख्या। अब रेखांकित अंश की व्याख्या मतलब जहां तक अंडरलाइन किया गया उसका व्याख्या करना है। अब देखो व्याख्या करने नहीं आता ना, एक मैं जबरदस्त ट्रिक बताता हूं आपको। जहां तक अंडरलाइन किया गया है उसका व्याख्या करना है, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। जहां तक अंडरलाइन किया गया ना, यहां से कुसंग का जोर सबसे भयानक होता है, यह केवल नीति और सत्यवृत्ति का नाश नहीं करता बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। पूरा का पूरा वही लाइन उतार लो, जो चीज दिया है पूरा का पूरा वही लाइन मेरे प्यारे बच्चों क्या करना है आपको उतार लेना है। जब पूरा का पूरा लाइन वही उतार लोगे मेरे प्यारे बच्चों, अब आगे क्या करना है, तो आगे मेरे प्यारे बच्चों करना है कि यहाँ पे दिया है ना कि किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वो उसके पैरों में बंधी चक्की के समान होगी। ये वाला लाइन छोड़ दो, जहां से कामा लगा है वहां से उठा लो कि जो उसे दिन दिन यहां से उठाने के बाद पूरा लास्ट तक उठाती जाएगी, पूरा का पूरा छाप दो, पूरा का पूरा छाप दो। वही जो चीज मैं बोला हूं ध्यान से समझने का प्रयास करो। जब छाप दोगे तो यह भर जाएगा और यहाँ पे आपका क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। बात खत्म, कुछ करने की जरूरत नहीं, बस यही काम कर दो, हटाओ, कुछ करने की जरूरत नहीं है। तीसरा है कि युवा पुरुष की संगति के बारे में क्या कहा गया है, तो मेरे प्यारे बच्चों कुछ करने की जरूरत नहीं है। जहां से अंडरलाइन खत्म हो रहा है ना, बस फिर वहीं से उठाओ कि किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो उसके पैरों में बंधी चक्की के समान होगी। ठीक है, जो उसे दिन के दिन अपने गड्ढे में गिराती जाएगी, और यदि अच्छी होगी तो सारा दिन वाले बाबू के समान होगी, जो उसे निरंतर उन्नति उठाती जाएगी। फिर वही उठा के रख दो, फिर वही उठा के लिख दो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे, बात खत्म। नंबर आपको दिए जाएंगे, हंड्रेड परसेंट मेरी गारंटी है। आप जो सोच रहे हो कि सर नंबर नहीं मिलेगा, नंबर मिलेगा। या नहीं लिखना चाहते हो तो आगे की लाइन कुछ लिखकर अपने से बनाकर लिख लो। दो ही ऑप्शन होते हैं, या तो नहीं लिखना चाहते हो तो आगे की कुछ लाइन लिख लो जहां तक अंडरलाइन किया गया था, फिर बनाकर अपने से जोड़ लो मित्रता के बारे में। और नहीं बना पा रहे हो तो जो मैं आपको ट्रिक बताया हूं सिंपल वही ट्रिक अपना दो, बात खत्म। प्रश्न उत्तर इक्कीस जो है मेरे प्यारे बच्चों हो गया कंप्लीट। अब प्रश्न नंबर इक्कीस में दो चीज अथवा करके भी दिया है, तो चाहे आप ये वाला करो चाहे ये वाला करो, दोनों में ट्रिक तो सेम ही लगेगी ना, क्योंकि दोनों गद्यांश के ही प्रश्न है। अब मेरे प्यारे बच्चों प्रश्न नंबर बाईस आ गया। प्रश्न नंबर बाईस है मेरे प्यारे बच्चों कि दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्न के उत्तर दिया। पद्यांश आ गया, फिर वही चीज पद्यांश, या तो ये वाला पद्यांश करो या तो ये वाला। नीचे तीन प्रश्न है क्या, पहला उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ लिखो। अब संदर्भ लिखने का तरीका वही है जो गद्य में आपने लिखा वही पद में है, बस आपको क्या अंतर है, हेडिंग डालोगे संदर्भ। प्रस्तुत गद्यांश लिखते थे ना, लेकिन यहाँ पे प्रस्तुत पद्यांश लिखना है, प्रस्तुत पद्यांश, ठीक है। तो प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के यहाँ गद्यखंड लिखते थे तो यहाँ पदखंड लिखोगे कि पदखंड में संकलित। अब यहाँ पे भी आपको चैप्टर के नाम मालूम होना चाहिए मेरे प्यारे बच्चों। एक चैप्टर का नाम है वन पथ पर, वन पथ पर, ठीक है, वन पथ पर वन पथ पर जिनके हैं मेरे प्यारे बच्चों तुलसीदास, तुलसीदास जी कवि हैं उसके, तुलसीदास जी लिखे हुए हैं वनपथ शीर्षक, ठीक है, ये आपको याद कर लो। एक सूरदास जी, एक सूरसागर नामक ग्रंथ होता है, सूरसागर नामक ग्रंथ से लिया गया है, जिनके सूरदास जी हैं। बस यही दो याद कर लो, इतना में तो पूरा का पूरा क्वेश्चन करके चले आओगे। वनपथ शीर्षक तुलसीदास जी, सूरसागर नामक ग्रंथ सूरदास जी, बस। अब यहाँ पे लिख लो, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के पदखंड में संकलित। आपका मन कर रहा है तो वनपथ लिख लो, अगर वनपथ लिख रहे हो तो तुलसीदास जी लिख लेना, सूरसागर लिख रहे हो तो सूरदास जी लिख लेना, बस कोई फर्क नहीं पड़ता, बना के लिख दो अपने से, ठीक है। बस यहाँ पद्यांश लिख लो, यहाँ पदखंड, बस हो गया संदर्भ, पूरा नंबर दिया जाएगा, एक नंबर, बस दो ठे याद कर लो। इसके बाद रेखांकित अंश की व्याख्या, रेखांकित अंश की व्याख्या मतलब वही चीज जहां तक अंडरलाइन किया गया मेरे प्यारे बच्चों, बहिरे सुने गंगू पुनि बोले रंग चले चित्र जराई। अब वही दो लाइन यहाँ पे मेरे प्यारे बच्चों उतार के बस अपने से बनाकर लिख लो, अपने से कुछ ना कुछ उसी में जोड़कर लिख लो। बनाकर नहीं लिख पा रहे हो मेरे प्यारे बच्चों, कुछ करने की जरूरत नहीं है, एक, एक और दिया हुआ है और नहीं बना कर लिख पा रहे हो तो इसी में से दो लाइन उठाकर तीन लाइन उठाकर नीचे रख लो। अगर बना लो, बनाकर नहीं भी लिखना आ रहा है कि अब बनाकर भी क्या लिखें, तो भाई पैसेज में से उठाकर लिख लो, दोनों में से तो एक ही काम करोगे ना, या तो बनाकर लिखोगे और नहीं लिख पाओगे तो पैसेज में से उठाकर लिखोगे। इसी तरह फिर तीसरा वाला प्रश्न भी दिया है कि उपयुक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है। अब अलंकार आपको अर्थालंकार, रूपक अलंकार, श्लेष, अनुप्रास अलंकार, अलंकार का नाम नहीं मालूम है, कोई सा भी अलंकार का नाम लिख दो, बात खत्म, नंबर दे दिए जाएंगे। तो प्रश्न नंबर 22 भी कंप्लीट हो गया कि नहीं आप लोगों का? प्रश्न नंबर 22 भी कंप्लीट हो गया। चलो चलिए प्रश्न नंबर 22 पे हमने बता दिया ट्रिक ना। प्रश्न नंबर 23 का ट्रिक देखो, जब प्रश्न नंबर 23 करने जाओगे कि दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करो। अब मेरे प्यारे बच्चों संस्कृत में, तो संस्कृत का संदर्भ कैसे लिखोगे देखो, तो पहले आप बात की प्रश्न उत्तर संख्या 23 हेडिंग डालोगे, फिर संदर्भ, संदर्भ देखो संस्कृत वाला तो लिखोगे प्रस्तुत गद्यांश था तो गद्यांश से लिखोगे, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी को ब्लैक पेन से हिंदी के। अब संस्कृत खंड लिखोगे क्योंकि संस्कृत के हैं तो यहाँ पे संस्कृत खंड लिखोगे, बस इतना ही काम करना है। संस्कृत खंड के अब दो ही चैप्टर आते हैं इसमें याद कर लो, एक वाराणसी चैप्टर और एक भारतीय संस्कृति चैप्टर, बस दो चैप्टर का नाम याद कर लो, वाराणसी चैप्टर, भारतीय संस्कृति चैप्टर, दोनों में से कोई भी नाम लिख दो, कोई भी लिख दो। संस्कृत के वाराणसी पाठ से लिया गया है या भारतीय संस्कृति पाठ से लिया गया, बात खत्म, संदर्भ हो गया। एक बात याद करना, इसमें प्रसंग भी लिखना। प्रसंग का मतलब होता है कि किस चीजों के बारे में बात हुआ है, ठीक है। तो वहां पे प्रसंग में तो आप कुछ भी बनाकर लिख सकते हो कि इनके चीजों के बारे में इस गद्यांश में बात हुआ है। अनुवाद की अगर हम बात करें तो अब मेरे प्यारे देखो, ऐसा भारतीय संस्कृति संस्कृत भाषा केंद्रम अस्ति। अब इसका अनुवाद करना है, अनुवाद आप कर नहीं पाओगे तो अब बना के भी नहीं लिख पाओगे कि यार क्या बोल रहा है, तो कुछ करने की जरूरत नहीं है। फिर वही गद्यांश पद में आ जाना मेरे प्यारे बच्चों, कहाँ पे आ जाना है, गद्यांश में आपके पेपर में गद्यांश दिया रहेगा शुरू में जो मैं बोला हूँ, ठीक है। ये जो गद्यांश, गद्यांश ही मेन काम कराएगा। बनाकर लिख लो, नहीं बनाकर लिख पाओगे इसी गद्यांश में से उठा लेना, इस दो चार लाइन इसमें से उठा लेना, दो लाइन इसमें से उठा लेना, बस काम आपका बन जाएगा। ये हो गया अनुवाद। बस नहीं बनाकर लिख पाओगे तब बता रहा हूं, बनाकर अगर लिख पा रहे हो तो बहुत अच्छी बात है। बनाकर लिख दोगे कि पढ़ पढ़ के संस्कृत उसको पढ़ते जाना और उसी में कुछ बना बना कर लिखते जाना। अगर नहीं बना पाओगे कुछ समझने के यार बनाए गया तो पैसेज में से उठाकर लिख देना भाई। अब इसके अलावा मैं कुछ नहीं कह सकता हूं। अब छोड़ के आने के लिए थोड़ी बोलूंगा, तुरंत पैसेज में से कुछ उठा कर लिख देना, नंबर दे दिए जाएंगे आपको। प्रश्न नंबर 24 देखो, प्रश्न नंबर 23 का बता दिया ना। प्रश्न नंबर 24 से दिए गए संस्कृत पद्यांश, संस्कृत पद्यांश आ गया, पद्यांश को श्लोक बोलते हैं। पद्यांश में से किसी का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करो। अब प्रश्न उत्तर संख्या 24 डालोगे, पहली बात संदर्भ, संदर्भ क्या लिखोगे, प्रस्तुत श्लोक, पद्यांश को श्लोक कहा जाता है इसलिए श्लोक लिखोगे कि प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड, यहाँ पे संस्कृत खंड के वही दोनों चैप्टर जो मैं बताया उन्हीं चैप्टर का तो आता है, भारतीय संस्कृति चैप्टर या वाराणसी चैप्टर, भारतीय संस्कृति या वाराणसी चैप्टर, ये दोनों चैप्टर एकदम दिमाग में फिट होना चाहिए। वाराणसी दोनों में से कोई एक यहाँ पर लिख देना है, पाठ से उद्धृत है, बात खत्म। प्रसंग का मतलब अपने से बना के लिखना कि किस चीजों के बारे में बात किया गया है। अनुवाद की अगर बात करें तो अनुवाद भी वही ट्रिक लगाओगे जो मैं बताया हूँ, बनाकर लिख लो, नहीं बना करके आ रहा है तो पैसेज में से जो आपको गद्यांश और पद्यांश का पैसेज दिया है उसी में से आपको बनाकर लिखना है, पूरा खेल उसी का है। बनाकर लिख लेना, नहीं बनाकर लिख पाओगे तो उस पैसेज को उसी पैसेज में से बीच बीच में से छाट कर लिख देना, आपको नंबर दे दिए जाएंगे। प्रश्न नंबर 24 भी यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब मेरे प्यारे बच्चों प्रश्न नंबर 25 क्या है कि अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी का उत्तर दीजिए। खंड काव्य डिस्ट्रिक्ट वाइज आता है, जिला वाइज, जैसे मुक्ति दूत, ज्योति जवाहर, मेवाड़ मुकुट, अग्र पूजा, जय सुभाष, मातृभूमि, कर्ण, करमवीर, करमवीर के बाद तुमुल, इतने सारे। तो आप सबसे पहले प्रश्न उत्तर संख्या 25 डालोगे, खंड काव्य डालोगे। अब ये आता है जिला वाइज। अब आपके जिला में कौन सा पूछा जाता है हमको जानकारी नहीं है, आप देख लेना आप किस जिले से हो तो आपके जिले में कौन सा खंड काव्य पूछा जाता है। मान लो मुक्तिदूत पूछा जाता है तो आप हेडिंग यहाँ पे कोष्टक में डाल देना मुक्तिदूत खंड काव्य। अब मुक्तिदूत खंड काव्य डालने के बाद मेरे प्यारे बच्चों यहाँ से लिखना प्रारंभ करना, उस क्वेश्चन को अपने से बना बना कर लिख देना, पैसेज में से उठा उठा कर लिख लेना, पैसेज में से उठा कर लिख लेना, अपने से बना कर लिख लेना, बस आपका मुक्तिदूत का कंप्लीट हो गया, बात खत्म। ठीक है, खंड काव्य कंप्लीट, वो तो जिला वाइज आता है। फिर प्रश्न उत्तर 26 आ गया। प्रश्न 26 में जीवन परिचय आएगा। प्रश्न नंबर 26 का क, दिए गए लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखते हुए उनकी प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जयशंकर प्रसाद, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। अब तीनों लोगों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखना है, मिलेगा 5 नंबर। मैं कुछ नहीं कह रहा हूं, मैं आपसे बस एक ही कह रहा हूं मेरे प्यारे बच्चों कि सिर्फ आप आचार्य रामचंद्र शुक्ल का याद कर लो, सिर्फ आचार्य रामचंद्र शुक्ल का याद कर लो मेरे प्यारे बच्चों, यही एग्जाम में आएगा, मतलब यही तीनों आएगा, बस आप तीनों में से एक ही तो करना है आपको, बस आप आचार्य रामचंद्र शुक्ल का याद कर लो, और वो भी पूरा नहीं। सबसे पहले कैसे लिखने का तरीका देखो, प्रश्न उत्तर संख्या 26 का हेडिंग डालो, फिर तीसरा आचार्य रामचंद्र शुक्ल डालो, फिर इधर से जीवन परिचय डालो, जन्म याद कर लो, अठारह सौ चौरासी ईस्वी में जन्म, मृत्यु साइड में लिखा है उन्नीस सौ इकतालीस में मृत्यु। मृत्यु पिता का नाम चंद्रबली शुक्ला, माता का नाम विभासी था, रचना चिंतामणि, रस मीमांसा, विचार थी। अगर इतना याद है, इसके बाद बना कर लिख लो कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म अठारह सौ चौरासी ईस्वी में हुआ था, ठीक है। इनके पिता का नाम चंद्रबली शुक्ल तथा माता का नाम विभासी था, ठीक है। उनका बचपन बहुत ही ज्यादा दुखद में बीता, उनको अच्छी शिक्षा नहीं मिलने के कारण वो घर पे ही हिंदी, संस्कृत, फारसी, उर्दू का अच्छा ज्ञान प्राप्त किया, ठीक है। बहुत सारी समस्याओं का समाधान करते हुए वो आगे बढ़ते रहे अपने जीवन में। बहुत सारी रचनाएं उन्होंने लिखी जो कि बहुत ही ज्यादा प्रकाशित हुई, ठीक है। आर्थिक स्थिति कमजोर होने के कारण अच्छी शिक्षा नहीं प्राप्त कर पाए वो, और किसी रोग के कारण उनकी मृत्यु सन उन्नीस सौ इकतालीस में हो गई। उनकी महत्वपूर्ण रचनाएं हैं चिंतामणि, रस मीमांसा, विचार विधि। ऐसे ही तो लिखा जाता है बनाकर भाई, ऐसे ही तो जीवन परिचय मेन ये होता है, एग्जाम में इनको देखकर नंबर देता है। बस ये पॉइंट आप याद करो, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय पांच नंबर आपका कंप्लीट। तो छब्बीस का यहाँ पे क खत्म। इसके बाद छब्बीस का ख कि दिए गए कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए अपनी प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। मेरे प्यारे बच्चों, गोस्वामी तुलसीदास, बस एक लोगों को याद कर लो, बस काम बन जाएगा। पांच नंबर कैसे लिखोगे? प्रश्न उत्तर संख्या छब्बीस का ख, पहला कर रहे हो ना गोस्वामी तुलसीदास, इधर लिखोगे जीवन परिचय। जन्म हुआ था पंद्रह सौ बत्तीस में, याद कर लो, और मृत्यु सोलह सौ बत्तीस में। पिता का नाम आत्माराम दुबे था और माता का नाम हुलसी था। पत्नी जो थी उनके रत्नावली थी। रचना की अगर हम बात करें तो रामचरितमानस, विनय पत्रिका, कवितावली, गीतावली, दोहावली, ये सब उनकी क्या है, रचनाएं हैं। बस अब उसी तरह अपना स्टेप बाय स्टेप लिख लेना कि गोस्वामी तुलसीदास का जन्म पंद्रह सौ बत्तीस में हुआ था, ठीक है, तथा पिता का नाम, माता का नाम, इसी तरह जिस प्रकार लिखा जाता है बना बना कर उस तरह लिखते जाना। और इनको आपको ब्लैक पेन से लिखना है, ये जो जो मैं लिखा हूँ ब्लैक पेन से लिखकर उसको हाईलाइट कर देना ताकि अच्छे से दिखे और एग्जाम में उन्हीं को देख के नंबर दे। बस काम हो गया। अब क्या करना है, मैं आपको पांच जीवन परिचय थोड़ी याद करने के लिए बोल रहा हूँ, एक ही ना वो भी पूरा थोड़ी, आपको चार पॉइंट बोलना हो, चार पॉइंट भी नहीं याद हो पाएगा आपसे, चार पॉइंट ही तो बोल रहा हूं आपको याद करने के लिए। प्रश्न उत्तर सत्ताईस, सत्ताईस में श्लोक पूछेगा कि आप दो लाइन का श्लोक बताइए दो नंबर का। तो प्रश्न उत्तर सत्ताईस में श्लोक आपके पेपर में ही श्लोक दिया होता है, लेकिन उसमें बोला होता है कि आप ऐसा श्लोक कीजिए जो इस प्रश्न पत्र में न आया हो, लेकिन उतना कौन ध्यान देता है भाई, उतना कौन ध्यान देता है। प्रश्न नंबर चौबीस में आपको श्लोक ही तो दिया होता है। प्रश्न नंबर चौबीस में या तो ये वाला श्लोक उतार लो या तो ये वाला श्लोक, नंबर आपको दिए जाएंगे। ये मत सोचना कि उसमें लिखा है कि इस प्रश्न पत्र में न आया हो तो नंबर न मिलेगा, पूरा का पूरा गलत कर रहे हो तो उसमें नंबर मिल जाएगा और ये लिखोगे तो नंबर नहीं मिलेगा, पूरा मिल जाएगा। आप इन दोनों में से जो भी मन कर रहा है वो उठा लेना और यहाँ पे आप छाप लेना दो लाइन, बस भाई दो नंबर मिल गया। पेपर आप एग्जामिनर कॉपी चेक करेगा तो चेक ना करता चलता है कि देखेगा कि कौन सा प्रश्न क्या पूछा है, तुरंत श्लोक देखेगा, दो नंबर दे देगा, आपको बात खत्म। प्रश्न उत्तर अट्ठाईस पे आइए।
प्रश्न नंबर अट्ठाईस है मेरे प्यारे बच्चों कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में दीजिए। जैसे भारतीय संस्कृत मूलम किम अस्ति, अब इसका संस्कृत में उत्तर देना है तो उसी में भारतीय संस्कृत मूलम किम अस्ति वही लिखो, उसी में कुछ ना कुछ जोड़ते जाना, हलंत लगाते जाना, बस उस बनता रहेगा उसका आंसर। मतलब वही लिखो, उसी में हलंत लगाते जाना, क्वेश्चन मार्क लास्ट में हटा देना, आपको नंबर मिल जाएगा। प्रश्न उत्तर संख्या अट्ठाईस हेडिंग डालकर दो ही प्रश्न बोला है, पहला प्रश्न का उत्तर लिख लेना, दूसरा मतलब संस्कृत में उत्तर देना है तो वही चीज लिखना, बस हलंत वगैरह लगा लेना और लास्ट में फुल स्टॉप हटा, फुल स्टॉप लगा देना मेरे प्यारे बच्चों, खड़ी पाई खींचना, क्वेश्चन मार्क को हटा देना, बस आपको दो नंबर दे दिए जाएंगे। अगला प्रश्न उनतीस जो कि सात नंबर के लिए आपके एग्जाम में आने वाला है कि निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। सात नंबर, स्वच्छ भारत अभियान, विज्ञान वरदान या अभिशाप, प्रदूषण की समस्या तथा समाधान, बढ़ती जनसंख्या कारण और निवारण। अब मेरे प्यारे बच्चों निबंध लिखना है, कुछ करने की जरूरत नहीं है। प्रश्न उत्तर संख्या उनतीस डालो, निबंध डालो, पहला कर रहे हो भा-, स्वच्छ भारत अभियान हेडिंग डालो। निबंध में कुछ करने की जरूरत नहीं है, पहला हेडिंग प्रस्तावना, पहले हेडिंग आपकी प्रस्तावना होनी ही चाहिए मेरे प्यारे बच्चों, और लास्ट हेडिंग का लास्ट हेडिंग आपका उपसंहार होना चाहिए। बस बस अब बीच में तुम चार हेडिंग पांच हेडिंग अपने से कुछ भी बना कर लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। और प्रस्तावना में भी कुछ लिख दोगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा मेरे प्यारे बच्चों। बस आपको पहली हेडिंग देखेगा कि प्रस्तावना आपने लिखा है कि नहीं, और लास्ट हेडिंग उपसंहार लिखा है कि नहीं, बस इन्हीं दोनों पे डिसाइड करके वो आपको सात में नंबर दे देगा। सात में पांच नंबर, चार नंबर, इस तरह आप लोगों को मिल जाएंगे, गारंटी है मेरी, ठीक है। बस इतना काम करके जाओ, लेकिन प्रस्तावना उपसंहार होना चाहिए। अगर नहीं होगा तो दो नंबर भी नहीं देगा वो आपको। अगर ये दोनों हेडिंग नहीं होगी तो दो नंबर भी आपको नहीं देगा, इतना याद रख लेना, क्योंकि एग्जामिनर यही दोनों चीज देखता है, ठीक है। इसके बाद लास्ट प्रश्न है तीसवां कि पत्र लेखन। पत्र लेखन, अब दुनिया का कोई भी पत्र लेखन आ जाए, जैसे बोला है कि अपने क्षेत्र में व्याप्त गंदगी के कारण उत्पन्न डेंगू और मलेरिया जैसी भयंकर बीमारियों की जानकारी किसी दैनिक पत्र के संपादक को पत्र देते हुए लिखिए। अगर ये नहीं कर पाते हुए ये दिया है कि आपकी बहन कस्बे से अपनी पढ़ाई पूरी कर आगे शिक्षा के लिए बड़े नगर गई है, नगर के वातावरण में संभावित परेशानियों की चर्चा करते हुए उनसे बचने के तरीके उस पत्र द्वारा समझाइए। अब मेरे प्यारे जो पत्र लेखन कुछ भी है कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपको तरीका ये होना चाहिए कि प्रश्न उत्तर संख्या तीस डालो, ठीक है। यहाँ कोष्टक में लिख लेना पत्र लेखन, कोष्टक में क्या लिख लेना है कि आप पत्र लेखन कर रहे हो, कोष्टक में आपने पत्र लेखन लिख लिया। अब मेरे प्यारे बच्चों सबसे पहले एड्रेस लिखो, जिसको आप पत्र लिख रहे हो उसका एड्रेस होना चाहिए, नाम कहाँ रहता है, पिन कोड क्या है उसका, फिर उसके नीचे डेट लिख देना कि किस डेट को आप लिख रहे हो। इसके बाद विषय हेडिंग डाल के लिखना किस विषय के बारे में, गंदगी के बारे में कि आपकी बहन पढ़ाई पूरी करने के लिए गई है उसके बारे में लिख रहे हो, किसके बारे में आप पत्र लिख रहे हो वो आप कंडीशन लिखोगे, ठीक है।
ठीक है। इसके बाद यहां से स्टार्ट करके पूरी कहानी अपने से बना बना कर लिख लेना, बना जो भी जिस पे भी पत्र लिखना हो कहानी बना बना कर पूरे लास्ट तक लिखे जाना। और यहाँ पे लास्ट में यहाँ पे एक्स वाई जेड लिख लेना है, यहाँ पे स धन्यवाद बोल देना है कि धन्यवाद, क्योंकि आपने पत्र लिख दिया। स धन्यवाद लिखने के बाद यहाँ पे एक्स वाई जेड या क ख ग लिख देना, बात खत्म, पत्र लेखन हो गया भैया कंप्लीट। अब मेरे प्यारे बच्चों पेपर पूरा बताओ, बिना कुछ पढ़े हमने इस पेपर को पूरा सॉल्व कर दिया, अब पूरा कॉपी भर जाएगी हमारी, ठीक है। और आपका मेरे प्यारे बच्चों 80 से लेकर 85 नंबर दुनिया की कोई ताकत नहीं रोकेगी, ठीक है, आराम से पास हो जाओगे बेहतरीन नंबर से। बस हाँ जो बता रहा हूँ बस वही फॉलो करते जाना, अगर नहीं आ रहा है कुछ तो। तो मेरे प्यारे बच्चों वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलेंगे एक प्यारे से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।